हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो देखिए लास्ट लेक्चर में हमने हमारे चैप्टर आपके कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में बात की थी अबाउट ऑक्सीडेशन स्टेट की, कि कैसे हम एक गिवन कॉम्प्लेक्स के अंदर सेंट्रल मेटल एटम का ऑक्सीडेशन स्टेट कैसे फाइंड आउट करते हैं, ठीक है, वो हमने सीख लिया था। इसके बाद हमने आपका effective atomic number E N निकालना भी सीखा था, ठीक है, कि कैसे हम किसी गिवन कॉम्प्लेक्स में आपके किसी भी मेटल का ई एन फाइंड आउट करते हैं, ठीक है। उसके बाद हमने आपका सिडविक्स रूल देखा था, ठीक है, कि जिसके लिए ई एन की वैल्यू आपके नियरेस्ट नोबल गैस के कॉन्फ़िगरेशन के पास आती है या सेम आती है, उसकी स्टेबिलिटी, उस कॉम्प्लेक्स की स्टेबिलिटी होती है ज़्यादा दूसरे कॉम्प्लेक्स की कंपैरिजन में, ठीक है। इसके बाद हमने आपके एप्लीकेशन पढ़ी थी सिडविक्स रूल की, ठीक है, तो वहाँ हमने देखा था कि कैसे हम किसी भी मेटल कार्बोनिल के लिए, ठीक है, किसी भी मेटल से कितने कार्बोनिल्स जुड़े हुए हैं सी ओ मॉलिक्यूल, उनकी नंबरिंग हम फाइंड आउट कर सकते हैं by the help of Sidgwick's E N rule, ठीक है। और इसके बाद हमने उस कॉम्प्लेक्स का नेचर भी हम पता कर सकते हैं कि वो ऑक्सीडाइजिंग नेचर का होगा या फिर आपके रिड्यूसिंग नेचर का होगा, ठीक है, by the help of Sidgwick's rule, ठीक है। ये सब हमने देख लिया था, ठीक है। तो आज हम एक और इम्पोर्टेंट चीज़ स्टार्ट करने जा रहे हैं, that is I U P A C nomenclature of आपके जो भी कॉम्प्लेक्स कंपाउंड है उनकी, ठीक है ना। जैसे हम ऑर्गेनिक में करते हैं उसके कुछ सेट ऑफ रूल्स होते हैं, ठीक है, वैसे ही सेम टू सेम आपके सेट ऑफ रूल्स यहाँ पे भी एप्लीकेबल है, ठीक है, वो हम एक एक करके देखते हैं, ठीक है। चलिए फर्स्ट रूल क्या कहता है, देखिए, like simple salt in naming of complex compound cationic part is named first whether it is simple और complex, followed by naming of anionic part. मतलब जैसे आप नॉर्मल जो आपके सॉल्ट होते हैं, जो आपके आयनिक कंपाउंड होते हैं, उनकी नेमिंग कैसे करते हो आप, हमेशा पहले केटायनिक पार्ट लिखते हो, बाद में एनायनिक पार्ट लिखते हो, ठीक है। जैसे आपका के सी एल है, के प्लस और सी एल माइनस, वैसे ही सेम यहाँ पे भी जब आप कॉम्प्लेक्स कंपाउंड की नेमिंग करोगे, आपको केटायनिक पार्ट की पहले नेमिंग करनी है, उसके बाद आपको एनायनिक पार्ट की नेमिंग करनी है, ठीक है। अब वो केटायनिक पार्ट सिंपल भी हो सकता है, जैसे आप ले लीजिए K four F E C N whole six, यहाँ के फोर पोटेशियम आपका के प्लस है, केटायनिक पार्ट है, सिंपल है, कॉम्प्लेक्स नहीं है, ठीक है ना। सिंपल है तो सिंपल आप पोटेशियम बोलोगे, ठीक है। हो सकता है ये आपका कॉम्प्लेक्स हो, जैसे A G N S three whole twice C L, या फिर यहाँ बाहर से सी एल ले लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे ए जी आएगा आपके प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट में, ठीक है। तो ये आपका केटायनिक पार्ट है और ये आपका एनायनिक पार्ट है। तो इस बार कॉम्प्लेक्स क्या है आपका, केटायन है, कोई दिक्कत नहीं, सिंपल हो या कॉम्प्लेक्स हो, नेमिंग पहले किसकी होगी, केटायन की, उसके बाद किसकी होगी, एनायनिक की, ठीक है। यही चीज़ है आपका फर्स्ट रूल, ठीक है।
सेकंड रूल क्या कहता है, in naming of complex ion name of ligands are written first, ठीक है, इन अल्फाबेटिकल ऑर्डर। जो आपके लिगेंड्स है, अगर सिंपल आपके केटायन है तो कोई दिक्कत नहीं, उसके बाद आप आपकी नेमिंग किसके करोगे, एनायनिक की, ठीक है। लेकिन अगर आपके पास कॉम्प्लेक्स केटायन है तो उसकी नेमिंग करोगे तो सबसे पहले आपको लिगेंड की नेमिंग करनी है, ठीक है ना। आपको पहले केटायन की नेमिंग करनी है, केटायन सिंपल है तो केटायन की नेमिंग कर दो, फिर एनायन पे जाओ। एनायन कॉम्प्लेक्स हुआ तो उसमें सबसे पहले आपको किसकी लिगेंड, आपकी किसकी नेमिंग करनी है, लिगेंड की नेमिंग करनी है कॉम्प्लेक्स के अंदर, ठीक है। अगर मान लो आपका केटायन ही कॉम्प्लेक्स है तो वहाँ पे भी आपको नेमिंग स्टार्ट करनी है, कि यहाँ से करनी है आपको लिगेंड से, ठीक है ना। तो मतलब आपके जो कॉम्प्लेक्स की आप नेमिंग करोगे सबसे पहले वो आपको लिगेंड का नाम पहले ले लिखना है, ठीक है ना, और वो भी अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में। जैसे मैं आपको कहूँ एक एग्जांपल, जैसे सी ओ है, N S three, B R, C L, I, ये आपका साइनाइड ले लीजिए सी एन माइनस, ठीक है, और O two minus super oxide, ठीक है ना। ये आपके पास कॉम्प्लेक्स कंपाउंड है, ठीक है, आपको इसकी नेमिंग करनी है। इसे हम बोलते हैं अमाइन, क्या बोलते हैं, amine, A double M I N E. ये एक इम्पोर्टेंट चीज़ है जो आपको ध्यान रखनी है। जब भी आप एमीन लिखोगे N S three, single amine के लिए अगर आप लिख रहे हो तो आप अमाइन लिखोगे, A double M I N E, ठीक है। लेकिन जब भी आप इसके डेरिवेटिव लिखोगे, ठीक है ना, जहाँ जैसे यहाँ पे हम लिखेंगे, यहाँ आएगा मिथाइल एमीन, तो यहाँ पे नाम कैसा आएगा, methyl A M I N E, यहाँ पे सिंगल एम है। और जब आप केवल अमोनिया के लिए लिख रहे हो नेमिंग तो आपको डबल एम लिखना है। एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको ध्यान रखनी है, ठीक है ना, क्योंकि ये सब पहले क्वेश्चन आपके जेईई के एग्जाम में पूछा भी जा चुका है, ठीक है ना। दो ऑप्शन थे जिसमें एक में सिंगल एम था और एक में डबल एम था, ठीक है ना। तो केवल अमोनिया है उसके लिए हम डबल एम यूज़ करते हैं, स्पेशल याद रखना है। बाकी अगर अमोनिया को कोई डेरिवेटिव है तो उसके लिए सिंगल एम एमाइन काम में लेंगे, ठीक है, मिथाइल एमीन, ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। ये आपका ब्रोमिडो बी से स्टार्ट होता है, ये क्लोरिडो सी से स्टार्ट होता है, ये आयोडिडो आई से स्टार्ट होता है, ये साइनाइडो ये भी आपका सी से स्टार्ट होता है, और ये सुपर ऑक्साइडो एस से स्टार्ट होता है। तो आप जब इनकी नेमिंग करोगे तो सबसे पहले लिगेंड की नेमिंग करोगे, ठीक है, और वो भी किस ऑर्डर में, अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में। तो सबसे पहले कौन आएगा, एमाइन। अगर हम नाम लिखें तो सबसे पहले एमाइन का आएगा, ठीक है। नेमिंग हम देखेंगे अभी कैसे करेंगे, पर ऑर्डर हमें पता होना चाहिए। सबसे पहले कौन आएगा, अमाइन, फिर बी, ये आपका ब्रोमिडो, ये पहले आएगा सेकंड नंबर पे, ठीक है। उसके बाद आप देखोगे एक तो क्लोराइडो है और एक साइनाइडो है, ठीक है, दोनों सी से स्टार्ट है। तो आप स्पेलिंग लिखिए क्लोराइडो की C H L O R I D U, और ये आपके साइनाइड की C H A N, साइनिडो, ठीक है। यहाँ पे सी वाई आ रहा है और यहाँ पे सी एच आ रहा है, तो पहले अगर फर्स्ट लेटर सेम है तो आप सेकंड लेटर की तरफ मूव करोगे। एच आ रहा है आपके तो ये आपका थर्ड हुआ, ये आपका फोर्थ हुआ, ठीक है। उसके बाद आई और एस में फिफ्थ नंबर आई का आएगा और सिक्स नंबर आपके किसका आएगा, एस का, सल्फ सुपर ऑक्साइड का, ठीक है ना। तो इस टाइप से आपको नेमिंग करनी है, ठीक है। जैसे यहाँ पे आप नेमिंग करोगे तो फर्स्ट आप लिखोगे एमीन, अगर एमीन है तो सबसे पहले केवल अमोनिया है, ठीक है ना, ये फर्स्ट नंबर पे आएगा, ठीक है। इसे आप लिखोगे एमाइन, ठीक है। उसके बाद आपका ब्रोमीन, ये सेकंड नंबर पे आएगा ब्रोमिडो, क्लोरीन थर्ड नंबर पे आएगा क्लोरिडो, और फोर्थ में आपका आएगा मिथाइल एमीन, ये एम से स्टार्ट हो रहा है मिथाइल एमीन, ठीक है ना, एम से स्टार्ट हो रहा है, सबसे लास्ट में आएगा। फोर्थ नंबर पे आएगा आपका मिथाइल एमीन, ठीक है। उसके बाद फिर प्लेटिनम, ठीक है। ये चीज़ है जो आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। तो दो रूल तो क्या हुए, फर्स्ट आपको केटायन पार्ट की नेमिंग करनी है और उसके बाद एनायन की। केटायन अगर सिंपल है तो सिंपल लिख दो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर आपका कॉम्प्लेक्स है तो कॉम्प्लेक्स में सबसे पहले हम किसकी नेमिंग करेंगे, लिगेंड्स की नेमिंग करेंगे, और वो भी किस ऑर्डर में, अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में, ठीक है ना। ये दो आपके सिंपल एग्जाम्पल हैं, इसको आप चाहो तो नोट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, बाकी आप इसे नोट कीजिए, ठीक है। इसके बाद हम इसके आगे के रूल्स पढ़ते हैं, ठीक है ना, एक बार आप इसे नोट कीजिए। ओके, तो अब हम अपना थर्ड और फोर्थ रूल पढ़ते हैं, that is if the compound contains, complex compound contains more than one same type of ligands then prefix bi, tri, tetra etcetera are use, ठीक है। मतलब आपके एक से ज़्यादा लिगेंड हो सेम ही टाइप के, तब हम दो के लिए बाई, तीन के लिए ट्राई और फोर के लिए टेट्रा, मतलब ऐसे पाँच के लिए पेंटा, ऐसे हम काम में लेंगे, ठीक है ना। जैसे आपको एग्जांपल दूं मैं, N I N H three whole four, आप ले लीजिए सी एल टू, ठीक है, सी एल, ठीक है, ये मैंने आपको नाम दे दिया, ठीक है, कॉम्प्लेक्स कंपाउंड। तो आपको क्या है, यहाँ पे जो एमीन है वो फोर टाइम्स है, ठीक है, क्लोर-, क्लोरिडो आपका टू है, सी एल टू है, तो यहाँ ना जब हम नाम लिखेंगे तो हम यहाँ लिखेंगे आपका डाइक्लोरिडो, पहले आपका क्या आएगा tetra amine, tetra amine, A double M I N E, ठीक है, और यहाँ आपका आएगा डाई क्लोरिडो, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। जैसे दो आ गए तो डाई, तीन आ गए तो ट्राई, और चार आ गए सेम टाइप के लिगेंड, तो हम क्या लिखेंगे आपका टेट्रा एमाइन, ठीक है ना। अब क्या होता है, कभी-कभी बच्चों को कन्फ्यूजन हो जाता है, जैसे कि टेट्रा एमाइन है तो टी है, टी से स्टार्ट होता है, और डाई एमाइन आपका डी से स्टार्ट होता है, तो आपका टी और डी में आपका डी पहले आता है, तो आपका नाम होना चाहिए डाइक्लोरिडो टेट्रा एमाइन, ठीक है, अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में। तो ऐसा नहीं होता है, ठीक है ना। अपने को जो ये प्रीफिक्स होते हैं उनको नहीं देखना है, ठीक है, अपने को रियल नेम को देखना है। ये एमाइन है, ये क्लोरिडो है, स्टार्ट कौन पहले हो रहा है, एमाइन अल्फ़ाबेट में, तो एमाइन ही पहले आएगा, ठीक है। अपने को ये नहीं देखना है कि बाई ट्राई टेट्रा क्या लगा हुआ है, वो बिल्कुल नहीं देखना है, ठीक है ना। अपने को सिंपल देखना है रियल नेम, और उसके ऑर्डर के हिसाब से ही आपका अल्फ़ाबेट का ऑर्डर आएगा, ठीक है। ये चीज़ें जैसे यहाँ पे देखो N I C L two C two O four two whole twice, ठीक है। तो यहाँ पे क्लोरीन है और ये आपका ऑक्सलेट है, तो क्लोरीन पहले आएगा, ठीक है। यहाँ पे आएगा आपका डाइक्लोरिडो, क्या लिखेंगे हम, डाइक्लोरिडो, ठीक है। उसके बाद हम क्या लिखेंगे आपका डाई ऑक्सलेट, डाई ऑक्सलेटो, ठीक है। उसके बाद आपका आएगा जो मेटल का नाम है that is निकल, ठीक है ना। वो हम स्टेप बाय स्टेप देख रहे हैं, ठीक है ना। क्लियर है कैसे आपके लिगेंड के नेमिंग करते हैं हम, ठीक है। अब होता क्या है, बहुत सी बार क्या होता है, जो हम लिगेंड का नाम लिखते हैं उसमें पहले ही आपका बाई ट्राई लिखा हुआ रहता है, ठीक है ना। तो उस कंडीशन में हम अगर बाई लिखा हुआ पहले तो बिस लिखते हैं, ट्राई लिखा है तो ट्रिस लिखते हैं और फिर टेट्रा किस लिखते हैं। इस टाइप से आपको लिखना पड़ता है। जैसे मैं आपको एग्जांपल दूं, C O E N whole twice, ये आपका सी एल टू, यही एग्जाम्पल ले लीजिए, ठीक है। इसकी अगर हम बात करें, ठीक है, यहाँ पे क्या है इथाइलिन डाइएमीन, ये क्या ई एन, ई एन क्या होता है आपका इथाइलिन, इथाइलिन डाइएमीन, ठीक है। यहाँ पहले से वर्ड जुड़ा हुआ आपके पास डाई, ठीक है, इसलिए हम जब इसका नाम लिखेंगे पहले तो ये टू टाइम्स है, तो इसे हम लिखेंगे नाम के आगे, इसको तो ब्रैकेट में लिखेंगे और नाम के आगे लिखेंगे बिस, ठीक है। अगर ये थ्री होता तो हम क्या लिखते हैं ट्रिस, फोर होता तो टेट्रा किस, ठीक है। इस तरह से सो ऑन चलता रहता है, ठीक है। ये चीज़ें जो आपको ध्यान रखनी है। यहाँ तो सिंपल ही लिखना है आपको डाई क्लोरिडो, ठीक है। अब ये इथाइल ई पहले आता है और ये क्लोरिडो सी, तो सी पहले आता है अल्फ़ाबेट में, तो इसका नाम क्या होगा आपका डाई क्लोरिडो, फिर आएगा आपका bis ethylene diamine, then cobalt metal का नाम, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। जैसे जो आपका फोर्थ रूल है वो यही कहता है कि if the name of the ligand already contains di, tri etcetera then bis, tris, tetrakis are used. इसमें अगर हम नेमिंग देखने चलें, ठीक है, कोबाल्ट का ऑक्सीडेशन स्टेट हम निकालेंगे तो प्लस थ्री आएगा यहाँ पे, ठीक है। आपका ई एन पे कोई चार्ज नहीं होता है, जीरो चार्ज होता है। C L minus two, minus two उधर जाके plus two, plus two, plus one, three, ये थ्री। अगर इसकी नेमिंग हम करेंगे तो सी पहले आएगा क्लोरीन, उसके बाद आएगा आपका इथाइलिन ई। हम कैसे नाम लिखेंगे इसका, डाइक्लोरिडो देन बिस, ठीक है ना, बिस लिखेंगे। उसके बाद फिर ब्रैकेट में नाम लिखेंगे हम इथाइलिन डाइएमीन, ठीक है ना। उसके बाद फिर हम लिखेंगे नेम कोबाल्ट, ठीक है ना। मेटल का नाम भी हम देखेंगे अभी, अपना नेक्स्ट पॉइंट रहेगा वो हम देखेंगे मेटल का नाम कैसे लिखते हैं। आपका नाम रहेगा आपका कोबाल्ट, ठीक है। जनरली नेम लिखा जाता है कोबाल्ट, ठीक है ना। वो भी मैं आपको चलो यही बता देता हूँ कि जब भी आपका न्यूट्रल या केटायनिक कॉम्प्लेक्स होता है तो आप नाम सीधा सिंपल जो आपका मेटल का नाम है वही नाम आप लिखते हो। जैसे कोबाल्ट है तो आप कोबाल्ट ही लिखोगे, लेकिन वहीं अगर ये एनायनिक लिगेंड होता, न्यूट्रल और पॉजिटिव के लिए तो सिंपल केटायन कोबाल्ट, ठीक है। लेकिन अगर आपका एनायनिक लिगेंड होता तो नाम के पीछे लग जाता है आपका एट, क्या लग जाता है, एट। तो अगर ये एनायन पार्ट होता, एनायनिक कॉम्प्लेक्स होता तो हम क्या लिखते हैं, कोबाल्टेट। देखिए यही होता है आपका डाई एमीन, इथाइलिन डाई एमीन, ठीक है ना। इसी तरीके से अपने को लिखना होता है, ठीक है, बिस, ट्रिस एंड टेट्राकिस, ठीक है। सेकेंड एग्जाम्पल अगर हम देखें, ये है आपका P H three, P P H three, ये होता है ट्राईफिनाइल फोस्फिन। क्या होता है, ट्राईफिनाइल फोस्फिन। पी एच को हम लिखते हैं फिनाइल, ठीक है ना। आपका फोस्फिन होता है पी एच थ्री, ठीक है। ये आपका एच, एच और एच, ये होता है आपका पी एच थ्री फोस्फिन, ठीक है। आप यहाँ क्या करो, रिप्लेस कर दो पी एच से, एच को रिप्लेस कर दो पी एच से, ठीक है ना। तो ये क्या हो जाएगा आपका ट्राईफिनाइल फोस्फिन, ठीक है ना। वही है आपका P P H three whole twice, ठीक है, ट्राईफिनाइल फोस्फिन, ठीक है। ये फिनाइल पी से स्टार्ट है, ये आपका क्लोरिडो सी से स्टार्ट है, तो पहले कौन आएगा आपका क्लोरिडो, तो हम क्या लिखेंगे आपका डाई क्लोरिडो, ठीक है। उसके बाद आएगा बिस, ठीक है। देन आप आएगा आपका ट्राईफिनाइल फोस्फिन, ट्राईफिनाइल फोस्फिन, ठीक है।
फिर आएगा आपके पास निकल, ठीक है, वो चीज़ है जो आपको ध्यान रखनी, निकल सेकंड। यहाँ पे आप ब्रैकेट में उसके आगे क्या लिखते हो, उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट। जैसे यहाँ पे ऑक्सीडेशन स्टेट क्या थी, थ्री, तो हम रोमन में उसकी क्या लिखते हैं, ऑक्सीडेशन स्टेट लिखते हैं, ठीक है, क्लियर है, इसको नोट कीजिए। फिर हम इसके नेक्स्ट जो आपके रूल्स हैं उनको पढ़ते हैं, ठीक है ना, एक बार आप इसे नोट कीजिए। ओके, तो अब देखिए आपके नेक्स्ट रूल, नेक्स्ट रूल हम देखते हैं fifth one, that is negative organic ligands having suffix Y L, suffix of hydrocarbon origin are not replaced by O, ठीक है ना। जैसे हम लिखते हैं ना क्लोरीन में क्लोरिडो, ब्रोमीन में ब्रोमिडो, आयोडीन में आयोडिडो, ठीक है ना, ओ से रिप्लेस करते हैं। लेकिन वो आपके ऑर्गेनिक लिगेंड जिनमें आपके सफिक्स वाई एल एंड में जुड़ा हुआ रहता है, जैसे आपका साइक्लोपेंटा डाइइनाइल वाई एल लास्ट में जुड़ा हुआ है, ठीक है ना, तो इनके नाम को हम नहीं छेड़ते हैं, ठीक है ना, ये आपके एज it is जैसे हैं वैसे के वैसे लिखे जाएँगे, ठीक है ना। ये आपका फिफ्थ रूल। सिक्स रूल जो हमने देखा जब हम मेटल के लिए लिखते हैं, ठीक है, if the complex ion is a cation and neutral the metal is named same as the element, ठीक है ना। जब आपका कॉम्प्लेक्स क्या हो, केटायन हो या फिर आपका न्यूट्रल हो, ठीक है, जैसे आप देखिए F E C O whole five ले लीजिए आप, या फिर आप ले लीजिए C R C O whole four ले लीजिए, ठीक है, या तो न्यूट्रल हो या फिर आपका केटायन हो, केटायन हो जैसे C O N H three whole four C L two plus, ठीक है, इस टाइप का हो, तो हम क्या करते हैं, जो आपका मेटल का नाम लिखते हैं ना सेम रखते हैं, ठीक है ना, उसमें कोई चेंज नहीं करते हैं, ठीक है ना। जैसे कोबाल्ट है तो उसको हम कोबाल्ट ही लिखेंगे, प्लेटिनम है तो उसको हम क्या लिखेंगे, प्लेटिनम ही लिखेंगे। जैसे आपका P T N S three whole four C L two two plus, ठीक है, इस टाइप का कोई आपका आयन है तो उसका हम नाम क्या रखेंगे, सिंपल लिखेंगे। इसका अगर हमें नाम लिखना हो तो हम क्या लिखेंगे, tetra amine, tetra amine dichlorido, dichlorido, फिर आपका आएगा प्लेटिनम, ठीक है। लास्ट में इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट जो होगी आपकी माइनस टू उधर जाके प्लस टू, तो टू प्लस टू फोर, तो प्लेटिनम फोर, ठीक है। लेकिन वहीं अगर आपके पास एनायन हो, कॉम्प्लेक्स क्या हो, एनायन हो, तो नाम के पीछे हम क्या लगा देते हैं, एट लगा देते हैं। जैसे आपका ले लीजिए F E C N whole six फोर माइनस, ठीक है, ये आपके पास एनायन है। तो इसके नाम के आगे हम पीछे क्या लगाएंगे, फेरेट। इसका हम नाम क्या लिखेंगे हम, hexa, hexa cyanido, hexa cyanido. Ferrous की जगह हम यहाँ यूज में लेते हैं फेरेट, आयरन नहीं काम में लेंगे हम, क्या काम में लेंगे, फेरेट, एनायन के लिए। आयरन का केस स्पेशल होता है जो आपको ध्यान रखना है। आयरन के केस में जब पॉजिटिव चार्ज होता है, केटायन होता है, तब हम सिंपल आयरन लिखते हैं, और जब आपका एनायन होता है, एनायनिक पार्ट, तब हम लिखते हैं फेरस या फेरिक, ठीक है। प्लस टू के लिए फेरस, प्लस थ्री के लिए फेरिक। तो यहाँ पे आपका प्लस टू आएगा तो हम फेरस लिखेंगे, लेकिन अपने को लास्ट में क्या लगाना है, रिप्लेस करना है सफिक्स एट, तो हम क्या लिखते हैं, फेरेट, फेरेट, ठीक है, और आपका है सेकंड, ठीक है। अभी हम नेमिंग भी करेंगे बहुत से कंपाउंड के, वहाँ आपको और ज़्यादा क्लियर होगा, ठीक है ना। तो इस टाइप से हम क्या करते हैं, नेमिंग करते हैं, ठीक है ना। तो अभी कुछ मेटल्स के जो जैसे नाम है, यहाँ आयरन था तो हमने फेरस काम में लिया, वैसे ही सिल्वर के लिए अलग और गोल्ड के लिए अलग हम लेटिन नाम काम में लेते हैं, ठीक है ना। तो एक बार आप इसे नोट कीजिए, फिर मैं आपको बताता हूँ कि हम कौन सी मेटल के लिए कौन सा लेटिन वर्ड काम में लेते हैं, ठीक है ना। एक बार आप इसे नोट कीजिए इन रूल्स को। ओके, तो देखिए ये कुछ आपके मेटल्स हैं जिनके लिए हमें कुछ स्पेसिफिक नेम्स काम में लेने पड़ते हैं, जो लेटिन नेम्स हो क्या आपके, जैसे आयरन है, आयरन के लिए हम लेते हैं काम में फेरेट, ये आपके एनायन के लिए, ठीक है ना, एनायन के केस में होता है आपका नाम, ठीक है। वहीं अगर आयरन का स्पेशल केस होता है जो आपको ध्यान रखना है, यदि आप आयरन आपका केटायन हो, जैसे F E N H three whole four, ठीक है ना, तो आयरन के केस में अगर हम नेमिंग लिखेंगे केटायन के लिए तो हम क्या लिखेंगे, सिंपल आयरन लिखते हैं। क्या लिखते हैं, सिंपल आयरन, ठीक है। इसकी अगर हम नेमिंग करेंगे तो क्या करेंगे, टेट्रा एमाइन, टेट्रा एमाइन, ठीक है, डाइक्लोरिडो, फिर आपका आयरन, ठीक है ना, सिंपल आयरन लिखेंगे, उसका ऑक्सीडेशन स्टेट आयरन के केस में स्पेशल है, ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। और वो भी केटायन के केस में केवल आयरन लिखते हैं, एनायन हो तो आपको फेरेट ही लिखना है, ठीक है। लेड के केस में प्लम्बेट, सिल्वर के केस में अर्जेंटेट, टिन के केस में स्टेनेट एंड गोल्ड के केस में आपको ओरेट लिखना है, ठीक है ना। तो ये कुछ स्पेसिफिक नेम है जो आपको ध्यान होने चाहिए, ठीक है, इन्हें आप नोट कीजिए, फिर हम कुछ एग्जाम्पल्स की प्रैक्टिस करते हैं, ठीक है ना। एक बार आप इसे नोट कीजिए। तो देखिए ये आपके सामने कुछ एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है, इनको आपको क्या करना है, इनकी नेमिंग करनी है, ठीक है। एक दो मैंने एक दो कंपाउंड की नेमिंग मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है ना। तो देखिए इसकी प्लेटिनम की हम देखते हैं, ठीक है, क्लोरीन और आपका क्लोरिडो और आपका अमाइन। फर्स्ट में कौन आएगा आपका? अमाइन, ठीक है। सबसे पहले तो आपको क्या करना है, जितने भी सेंट्रल मेटल हैं उनकी ऑक्सीडेशन स्टेट निकालनी है, ठीक है ना, वो इंपॉर्टेंट है, वो भी आपको निकालना आना है, ठीक है। यहाँ अगर हम प्लेटिनम के लिए देखें, ये आपका न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स है, एमाइन पे चार्ज होता है जीरो, क्लोरीन पे माइनस टू, माइनस टू को बैलेंस करने के लिए प्लेटिनम पे आएगा आपका प्लस टू, ठीक है। अगर इसकी नेमिंग हम लिखेंगे तो क्या होगा, अमाइन पहले आएगा तो di amine, di amine double M, ठीक है, डाई एमाइन, डाइक्लोरिडो, ठीक है, और न्यूट्रल है तो जैसा नेम है मेटल का वैसा ही लिखेंगे, प्लेटिनम है तो आपका प्लेटिनम, और उसके ऊपर चार्ज कितना है प्लस टू, ये आपका सेकेंड, सिंपल सी नेम लिखेंगे, ठीक है। एक और मैं ये आपको ये वाली बता देता हूँ, ठीक है, O N O, O N O मतलब ये यहाँ ऑक्सीजन डोनर है, ठीक है ना, क्या कौन सा डोनर है, ऑक्सीजन डोनर है यहाँ पे, ठीक है ना। एन ओ टू होता तो आपका नाइट्रोजन डोनर होता, ओ एन ओ लिखा है मतलब आपका ऑक्सीजन डोनर है, इसको हम बोलते हैं नाइट्रीटो, या तो ओ नाइट्रीटो या फिर आपका नाइट्रीटो हम बोलते हैं, ठीक है। ये आपका इथाइलिन डाइएमीन, ये आपका ब्रोमिडो, कौन सबसे पहले आएगा आपके पास, बी, फिर आपका ई और फिर आपका एन, ठीक है। नेमिंग हम कैसे लिखेंगे, और ये केटायन है, केटायन है तो भी आपका नेम कोबाल्ट है वो सिंपल ही आएगा नाम, ठीक है। अगर हम इसके कोबाल्ट का ऑक्सीडेशन स्टेट देखें, ओ एन ओ पे आपका माइनस वन चार्ज, ब्रोमीन पे माइनस वन, ई एन आपका न्यूट्रल होता है, ठीक है, तो माइनस टू उधर जाके प्लस टू, प्लस टू और प्लस वन थ्री, तो कोबाल्ट पे चार्ज आएगा आपके पास प्लस थ्री का, ठीक है। नेमिंग हम कैसे लिखेंगे, आपका ब्रोमिडो पहले आएगा, ब्रोमिडो, ठीक है, उसके बाद आपका आएगा, देखिए इथाइलिन डाई एमीन है, डाई वर्ड पहले से है और ये होल ट्वाइस है, मतलब आपको क्या लिखना पड़ेगा, बिस, नेम के आगे क्या लिखना पड़ेगा, बिस। फिर आप लिखिए आपका इथाइलिन, इथाइलिन डाई एमीन, एम में एक ही वर्ड आएगा, एक एम ही आएगा, ठीक है, बिस इथाइलिन डाइएमीन, ठीक है। फिर आप लिखिए ओ नाइट्रीटो, या फिर आप सिंपल नाइट्रीटो भी लिख सकते हो, नाइट्रीटो लिखिए, या फिर आप लिख सकते हो इसके अलावा ओ नाइट्रीटो, ठीक है ना, दोनों प्रीफिक्स आप यूज़ कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ये भी यूज़ कर सकते हो, ये भी यूज़ कर सकते हो। इसके बाद आएगा आपका कोबाल्ट थ्री, कोबाल्ट थ्री, ठीक है, सिंपल है, क्लियर है। वीडियो को पॉज कीजिए और बाकी की नेमिंग ट्राई कीजिए, ठीक है। फिर मैं आपको एक एक करके सबकी नेमिंग बता देता हूँ, एक बार आप इसे नोट कीजिए। देखिए अब हम पढ़ते हैं बाकी के कंपाउंड्स की नेमिंग, ठीक है। देखिए अगर हम फर्स्ट देखें, फर्स्ट में क्या आएगा आपके पास, ये तो आपका पोटेशियम है, ये आपका पोटेशियम, ये आपका केटायन होता है, ये आपका एनायन। केटायन की नेमिंग पहले तो के पोटेशियम, ठीक है, उसके बाद आइडो आयोडीन कितने हैं, फोर, तो आपका आएगा टेट्रा आयोडो आयोडिडो, टेट्रा आयोडिडो, ठीक है। उसके बाद एच जी मर्क्यूरी है तो हम सिंपल लिखेंगे आपका मर्क्यूरेट। अगर हम इसका ऑक्सीडेशन स्टेट निकालें, ये टू के प्लस को बैलेंस करने के लिए यहाँ पे टू के माइनस आएगा, ठीक है ना, के प्लस को बैलेंस करने के लिए यहाँ पे आएगा टू माइनस, ठीक है। आयोडीन पहले से माइनस है तो माइनस फोर, उधर जाके plus four, four minus two plus two, mercury का आपका ऑक्सीडेशन स्टेट कितना आएगा, प्लस टू, ठीक है। तो पोटेशियम टेट्रा आयोडिडो मर्क्यूरी मर्क्यूरेट आपका सेकंड। इस तरह से आप नेमिंग कर सकते हो, ठीक है ना। इसके बाद अगर हम इसकी सेकंड वाले की नेमिंग करें तो ये मर्क्यूरेट रहेगा, ठीक है ना, C U R A T mercurate, ठीक है, मर्क्यूरी का मर्क्यूरेट, ठीक है, वाई को हटा के ए टी, ठीक है। सेकंड की अगर हम देखें K three F E C N whole six, cation आपका बाहर है पोटेशियम, तो नेम सिंपल आएगा आपका पोटेशियम, पोटेशियम। उसके बाद आयरन का ऑक्सीडेशन स्टेट के थ्री प्लस है, यहाँ थ्री माइनस आएगा, थ्री माइनस यहाँ पे अंदर है आपका C N minus, minus six, वहाँ जाके आपका plus six, six minus three आपका प्लस थ्री, तो आयरन का ऑक्सीडेशन स्टेट हुआ आपका प्लस थ्री, ठीक है। तो potassium hexa, hexa cyanido, hexa cyanido, ठीक है। उसके बाद आपका आयरन क्या है, नेगेटिव केटायन एनायनिक पार्ट है, एनायनिक कॉम्प्लेक्स है, तो आपका आएगा फेरेट, क्या आएगा, फेरेट, फेरेट, और आपके ऑक्सीडेशन स्टेट है दैट इज थर्ड, ठीक है। नेक्स्ट कंपाउंड देखिए आप, ठीक है, यहाँ पे कॉम्प्लेक्स केटायन है और आपका सिंपल एनायन है, ठीक है। केटायन की नेमिंग पहले होगी, कैसे लेंगे हम यहाँ पे, पहले तो अपन क्या करते हैं ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल लेते हैं। सी एल माइनस थ्री है, यहाँ पे प्लस थ्री आएगा, तो कोबाल्ट का oxidation state plus three, N S three तो आपका न्यूट्रल लिगेंड है, ठीक है। क्या आएगा, hexa, hexa amine, A double M I N E, hexa amine, फिर आएगा आपका पास कोबाल्ट, कोबाल्ट, ठीक है, कोबाल्ट के ऊपर थ्री, कोबाल्ट थ्री, क्योंकि केटायन है तो सिंपल नाम ही आएगा, ठीक है। हेक्सा एमाइन कोबाल्ट थ्री, फिर आएगा आपके पास क्लोराइड, क्लोराइडो, ठीक है। सिंपल तरीके से हम इसकी नेमिंग कर सकते हैं, ठीक है ना। अभी भी किसी को समझ में आ रहा हो धीरे धीरे और नहीं हुए हैं तो वीडियो को दोबारा पॉज करके ट्राई भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। एक बार मैं और मौका देता हूँ, आप एक बार बचे हुए की नेमिंग भी कर सकते हो, ठीक है ना। एक बार वो वीडियो पॉज करो और बाकी के को नेमिंग उनको ट्राई करो एक बार।
ओके, देखिए यहाँ पे क्लोरीन ही आएगा, ठीक है ना, C H L O R I D E chloride, ठीक है। हम केवल केटायन में आपके नाम में लिखते हैं ओ, ठीक है ना। देखिए यहाँ अगर हम फिफ्थ देखें आपका तो क्या आएगा आपके पास फिफ्थ में कोबाल्ट है, ठीक है, S O four two minus रहेगा, तो इसके चार्ज को बैलेंस करने के लिए यहाँ पे प्लस टू आएगा, ठीक है। अमोनिया आपका न्यूट्रल, आयोडीन पे minus one charge, minus one इधर जाके आपका प्लस वन हो जाएगा, तो कोबाल्ट का ऑक्सीडेशन स्टेट आएगा आपका प्लस थ्री, ठीक है। नेमिंग करेंगे, ये क्या होएगा आपका फाइव है तो पेंटा, ठीक है ना, penta amine, penta amine, penta amine आपका आयोडिडो, आयोडिडो, ठीक है। फिर आपका कोबाल्ट, क्योंकि केटायन है तो सिंपल लिखेंगे हम कोबाल्ट, कोबाल्ट थ्री, ठीक है, कोबाल्ट थ्री। फिर आएगा आपके पास sulphate, anionic part that is sulphate, ठीक है। इस तरह से हम कर सकते हैं। सिक्स वन देखिए आप, ठीक है, सिक्स वन अगर हम देखें न्यूट्रल लिगेंड है आपका, ठीक है, N O two minus one charge होता है, ठीक है, होल थ्राइस है तो कोबाल्ट के ऊपर प्लस थ्री चार्ज आएगा, ठीक है, ये आपका न्यूट्रल है। ये नाइट्रो एन से स्टार्ट है और ये आपका ammonia N S three, amine A से स्टार्ट है, तो हम पहले लिखेंगे आपका एमाइन को, हम क्या लिखेंगे tri, tri amine, tri amine, tri nitro, tri amine, tri nitro, tri amine, tri nitro, then आपका cobalt three, cobalt three, cobalt three, इस टाइप से हम लिखेंगे, ठीक है। सिक्स सेवन्थ वन देखिए आपका, ये क्या है हेक्सा फ्लोरिडो, सिंपल लिखेंगे हेक्सा फ्लोरिडो, क्या लिखेंगे हम हेक्सा फ्लोरिडो, हेक्सा फ्लोरिडो, ठीक है। फिर आपका एनायनिक पार्ट है तो आयरन नहीं लिखेंगे, क्या लिखेंगे फेरेट, क्या लिखेंगे ferrate, F E double R A T E, ferrate. यहाँ पे ऑक्सीडेशन स्टेट देखोगे तो आयरन का आएगा आपके पास प्लस थ्री, ठीक है, ये आपका थ्री, ठीक है, हेक्साफ्लोरिडो फेरेट थर्ड, ठीक है। नेक्स्ट देखिए केटायनिक पार्ट सोडियम, ठीक है, C O N O two whole six है, ठीक है, यहाँ पे थ्री एन ए है तो एन ए प्लस को बैलेंस करने के लिए यहाँ पे थ्री माइनस आएगा चार्ज, एन ओ टू पे माइनस वन तो ये आपका माइनस सिक्स, माइनस सिक्स उधर जाके होगा प्लस सिक्स, तो सिक्स माइनस थ्री, कोबाल्ट फिर से यहाँ पे कितने स्टेट में है प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में, ठीक है। पहले नाम लिखेंगे अपन केटाइन का, तो आपका पास आएगा सोडियम, ठीक है, क्लियर है सोडियम। उसके बाद हम लेंगे आपका एनायन का नाम हेक्सा नाइट्रो, क्या लिखेंगे हेक्सा नाइट्रो, देन आएगा आपके पास कोबाल्ट, थ्री, कोबाल्ट यहाँ पे नेगेटिव में माइनस एनायन चार्ज है तो कोबाल्टेट लिखेंगे, क्या लिखेंगे, कोबाल्टेट, फिर आपका थ्री, ठीक है ना। तो ऐसी जनरली छोटी मोटी मिस्टेक्स हो जाती है तो आपको ध्यान रखना है, ठीक है। देखिए नेक्स्ट अगर हम देखें इथाइलिन डाई एमीन, ठीक है, ई से स्टार्ट होता है, ये आपका क्लोरीन सी से स्टार्ट है, तो हम देखेंगे पहले आपका सी एल टू, ठीक है। ऑक्सीडेशन स्टेट निकालें हम तो यहाँ पे होल ट्वाइस है, ठीक है, यहाँ पे सल्फेट होता है माइनस टू, ठीक है, माइनस टू को बैलेंस करने के लिए यहाँ पे आएगा प्लस टू, ठीक है, लेकिन क्योंकि ये आपके होल ट्वाइस है, दो मॉलिक्यूल है, तो यहाँ पे केवल प्लस वन ही आएगा, ठीक है ना, तब जाके ये प्लस टू हो जाएगा बैलेंस, और यहाँ पे माइनस टू है, ठीक है। तो ऐसे मिस्टेक्स भी नहीं होनी चाहिए, तो कोई कोई प्लस टू लिख देता है, प्लस वन ही आएगा, ठीक है ना, क्योंकि दो मॉलिक्यूल है तो प्लस टू हो जाएगा वो, ठीक है। ई एन आपका न्यूट्रल, सी एल पे माइनस वन, तो माइनस टू उधर जाके plus two, two plus one three, cobalt फिर से प्लस थ्री, ठीक है। हम नेमिंग कैसे लिखेंगे आपका, डाइक्लोरिडो, डाइक्लोरिडो, फिर इथाइलिन डाइएमीन, पहले से डाई वर्ड है तो हम क्या लिखेंगे, बिस, क्या लिखेंगे, बिस, ठीक है। फिर हम लिखेंगे इथाइलिन डाइएमीन, इथाइलिन डाइएमीन, ठीक है, dichlorido bis ethylene diamine cobalt cation है, ठीक है, नेम चेंज नहीं होगा, सिंपल क्या आएगा, कोबाल्ट, और आपका थर्ड, ठीक है, और उसके बाद anionic part that is sulphate, ठीक है ना। तो इस टाइप से हम क्या कर सकते हैं, नेमिंग कर सकते हैं, ठीक है। तो ये तो हमने जो नेमिंग देखी, ये तो हमने देखी कि आपके पास या तो न्यूट्रल कंपाउंड हो या फिर आपका सिंपल कैटायन और कॉम्प्लेक्स एनायन हो, या आपका कॉम्प्लेक्स कैटायन और सिंपल एनायन हो। क्या हो जब आपके पास कॉम्प्लेक्स कैटायन और कॉम्प्लेक्स ही एनायन हो, उनकी नेमिंग हम कैसे करते हैं। मैंने आपको उनकी ऑक्सीडेशन स्टेट निकालना सिखाया था, ठीक है। अगर वो आपको आता है तो उसकी नेमिंग भी आप बिल्कुल ईजी तरीके से कर सकते हो, ठीक है ना। एक बार आप इसे नोट कीजिए, फिर हम उसके बारे में पढ़ते हैं। तो देखिए अब हम पढ़ते हैं आपके कॉम्प्लेक्स केटायन और कॉम्प्लेक्स एनायन की नेमिंग के बारे में, ठीक है ना। सिंपल है, आपको केवल ऑक्सीडेशन नंबर सही निकालना है, ठीक है ना। उसके बाद नेमिंग बिल्कुल ईजी रहेगी। जैसे हम अगर फर्स्ट की बात करें, प्लेटिनम आपका कोऑर्डिनेशन नंबर फोर में है। जब आपका प्लेटिनम कोऑर्डिनेशन नंबर फोर में होता है तब उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट होती है प्लस टू, जो मैंने आपको पहले लिखवाए थे रूल्स, ठीक है ना, जो कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट्स लिखवाई थी तब मैंने आपको लिखवाया था, ठीक है। अब ये आपका न्यूट्रल हो, प्लेटिनम प्लस टू आने के लिए यहाँ पे चार्ज कितना होना चाहिए, प्लस टू। प्लस टू को बैलेंस करने के लिए यहाँ पे कितना आएगा, माइनस टू। माइनस टू को माइनस टू यहाँ पे आ गया, ठीक है। अब यहाँ पे प्लेटिनम की ऑक्सीडेशन स्टेट निकालेंगे तो C L four minus, four minus उधर जाके प्लस फोर, तो फोर माइनस टू आपका प्लस टू, ये भी प्लस टू पे और ये भी आपका प्लस टू में है, ठीक है। सिंपल नाम लिखिए आपका, केटाइन का पहले नाम लिखेंगे टेट्रा एमाइन, क्या लिखेंगे हम, टेट्रा एमाइन, टेट्रा एमाइन, ठीक है। नाम लिखेंगे प्लेटिनम, क्या लिखेंगे, प्लेटिनम, सिंपल प्लेटिनम, और उसका oxidation state that is second, ठीक है। फिर हम मूव करेंगे एनायनिक पार्ट पे, टेट्रा क्लोरिडो, टेट्रा क्लोरिडो, ठीक है, टेट्रा क्लोरिडो। फिर आएगा एनायनिक पार्ट है, मेटल है, तो एट लगाना पड़ेगा, तो प्लेटिनम की जगह हम क्या लिखेंगे, प्लेटिनेट, क्या लिखेंगे, प्लेटिनेट, और ये आपका सेकंड, ठीक है ना। सिंपल है, कोई दिक्कत ही नहीं है, केवल आपको ऑक्सीडेशन नंबर सही निकालनी है, ठीक है। पीटी ये वापस आपका प्लस सिक्स कोऑर्डिनेशन नंबर है, यहाँ पे आपका प्लेटिनम होता है प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट में, ठीक है। प्लस फोर को बैलेंस करने के लिए ये तो आपका न्यूट्रल है, यहाँ पे माइनस टू है, तो यहाँ पे कितना आना चाहिए आपका, प्लस टू आना चाहिए, ठीक है। तब जाके ये माइनस टू उधर जाके प्लस टू होगा, तो टू प्लस टू फोर, ठीक है। अब यहाँ पे प्लस टू को बैलेंस करने के लिए यहाँ पे कितना आना चाहिए, माइनस टू, ठीक है। कोऑर्डिनेशन नंबर निकाल लो, यहाँ पे कितना है, फोर माइनस है, फोर माइनस उधर जाके प्लस फोर, तो फोर माइनस टू, यहाँ पे आपका प्लेटिनम है प्लस टू में, और यहाँ पे कितना है प्लस फोर में। सिंपल नेम लिखेंगे केटाइन का, टेट्रा एमाइन, टेट्रा एमाइन, ठीक है। फिर डाई क्लोरिडो, डाई क्लोरिडो, ठीक है। उसके बाद आपका सिंपल प्लेटिनम फोर, ठीक है ना, केटाइन के लिए हम लिख रहे हैं प्लेटिनम फोर, ठीक है, ये आपका फोर, ठीक है। उसके बाद एनायनिक के लिए टेट्रा क्लोरिडो, ठीक है, टेट्रा क्लोरिडो हो गया। फिर प्लेटिनेट, प्लेटिनेट, और आपका ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस टू, ठीक है, क्लियर है। किसी को वीडियो पॉज करके ट्राई करना तो ट्राई भी कर सकते हो, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं है। थर्ड वन प्लेटिनम के लिए अगर हम देखें कोऑर्डिनेशन नंबर फोर कौन सी ऑक्सीडेशन स्टेट में रहेगा ये आपका प्लस टू में। प्लस टू यहाँ रखने के लिए आपके पास यहाँ पे कितना चार्ज आना चाहिए, माइनस टू, ठीक है, तभी ये फोर माइनस उधर जाके फोर प्लस में कन्वर्ट होगा, तो four minus two plus two आएगा, ठीक है। यहाँ माइनस टू को बैलेंस करने के लिए यहाँ पे इस कॉम्प्लेक्स पे चार्ज कितना होना चाहिए, प्लस टू। ये केटाइन, ये एनायन, नाम लिखिए केटाइन का पहले टेट्रा एमाइन, क्या लिखेंगे हम, टेट्रा एमाइन, ठीक है। फिर केटाइन है तो सिंपल आपका कॉपर, इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट हम निकालेंगे तो प्लस टू ही आएगी, ठीक है ना, ये प्लस टू, क्लियर। उसके बाद एनायन की तरफ मूव कीजिए, टेट्राक्लोरिडो, टेट्राक्लोरिडो, ठीक है, प्लेटिनेट, प्लेटिनेट एनायनिक पार्ट है ना, तो प्लेटिनेट लिखेंगे हम। और ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है, प्लस टू, ठीक है, क्लियर। फोर्थ वन देखिए, कोबाल्ट सिक्स कोऑर्डिनेशन नंबर है, प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट रहेगा, ठीक है। क्या लिखेंगे हम, प्लस थ्री को बैलेंस करने के लिए यहाँ पे प्लस थ्री है चार्ज है, यहाँ पे आएगा माइनस थ्री, ठीक है। फोर माइनस, फोर माइनस उधर, उधर जाके फोर प्लस, तो four minus three plus one को ऊपर यहाँ पे प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट में, ठीक है। केटाइन का नाम पहले लिखेंगे तो आपका hexa amine, hexa amine cobalt, simple cation के लिए कोबाल्ट थ्री, ठीक है। उसके बाद टेट्राक्लोरिडो, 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 फिर आपका क्यूप्रेट, क्या आएगा, क्यूप्रेट, क्योंकि एनायनिक पार्ट है। और आपका कोऑर्डिनेशन, आपका ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस वन, ठीक है। तो इस टाइप से हम क्या कर सकते हैं, कॉम्प्लेक्स केटायन और कॉम्प्लेक्स एनायन दोनों के लिए आपकी नेमिंग कर सकते हैं। बस आपको केवल ये ध्यान रखना है ऑक्सीडेशन स्टेट आपको सही निकालनी है, ठीक है। इसके बाद हम देखते हैं आपके जो आपके पाई डोनर्स होते हैं उनके लिए हमने लिखा था कि eta to the power x हम प्रीफिक्स काम में लेते हैं, ठीक है ना, नेमिंग के टाइम। उसका भी हम एक एग्जांपल देख लेते हैं, ठीक है ना। आप लिख सकते हो for the naming of pi donors we use eta to the power x prefix, ठीक है। और एक्स क्या है आपका, हेप्टिसिटी, एक्स क्या है, हेप्टिसिटी होती है, ठीक है ना। और एक्स को वैल्यू को हम कैसे फाइंड आउट करते हैं, मैंने आपको बताया था कि कितने नंबर ऑफ कार्बन एटम्स है जो आपके डोनेशन में, पाई डोनेशन में इन्वॉल्व है, ठीक है ना, उससे हम निकालते हैं। देखिए एक एग्जांपल देखते हैं हम इसके लिए। ये आपका कोबाल्ट सी ओ होल थ्राइस, ये कार्बोनिल है, ठीक है ना, whole thrice pi C three H five, ठीक है, इस टाइप का आपका कॉम्प्लेक्स है, इसकी आपको नेमिंग करनी है, ठीक है। ये आपका पाई डोनर होता है, ठीक है। इस पे चार्ज कितना होता है, माइनस वन होता है, ठीक है। इसकी अगर स्ट्रक्चर देखें, ये आपका एलाइल ग्रुप है, कौन सा ग्रुप है, एलाइल ग्रुप, ठीक है। और ये आपका कार्बोनिल है, ठीक है। ये आपका ए से स्टार्ट होता है, ये आपका सी से, तो नेमिंग में फर्स्ट में आपका एलाइल आएगा, ठीक है। यहाँ पे आपके चार कार्ब, चार इलेक्ट्रॉन डोनेशन में पार्टिसिपेट करते हैं, ठीक है। One two three, three carbon रहते हैं, तो हम इसके लिए प्रीफिक्स यूज करते हैं eta to the power three, ठीक है। इसकी नेमिंग कैसे होगी, eta to the power three, फिर हम लिखेंगे आपका एलाइल, क्या लिखेंगे, एलाइल, फिर लिखेंगे आपका ट्राई कार्बोनिल, ट्राई कार्बोनिल, ठीक है। Eta to the power three allyl tri carbonyl, इस पे माइनस वन चार्ज होता है, ठीक है। तो ये तो आपका न्यूट्रल है, तो इसके ऊपर कितना चार्ज आएगा कोबाल्ट के ऊपर, प्लस वन, ठीक है। So eta to the power three allyl tri carbonyl cobalt और फर्स्ट, ठीक है। तो इस टाइप से हम क्या कर सकते हैं, पाई डोनर्स की नेमिंग भी कर सकते हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट है जो चीज़ आपको ध्यान रखनी, ठीक है। एक बार आप इन सबको नोट कीजिए, ओके। तो I hope ये आप सबको क्लियर हुआ होगा, ठीक है। तो आज के लेक्चर में मेनली हमने IUPAC के बारे में सीखा है, ठीक है, कि, कि कैसे हम कॉम्प्लेक्स कंपाउंड की नेमिंग करते हैं, ठीक है ना। इंपॉर्टेंट चीज़ है। सबसे पहले आपको केटाइन की नेमिंग करनी है, उसके बाद एनाइन की। केटाइन अगर सिंपल है तो सिंपल नाम लिख दीजिए। आपका पॉजिटिव मतलब जो केटाइन है, ठीक है, अगर कॉम्प्लेक्स उसमें लिगेंड कॉम्प्लेक्स है, ठीक है, तो लिगेंड की नेमिंग के लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, अल्फ़ाबेटिकल रूल को फॉलो करते हैं, ठीक है ना। ये चीज़ इंपॉर्टेंट है आपको, चाहे केटाइन की नेमिंग करनी हो या फिर एनाइन की, सबसे पहले आपको लिगेंड की नेमिंग करनी है, वो भी अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में आपको करनी है, ठीक है। ये हमने देख लिया था। उसके बाद आपको नेमिंग करनी है आपके मेटल के लिए, ठीक है। जैसे आपका मेटल कार्बोनिल होता है, ये अगर आपका न्यूट्रल या केटाइन होता है कॉम्प्लेक्स, ठीक है, तो हम सिंपल मेटल का नाम लिख देते हैं लास्ट में, ठीक है, और साथ में उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट। लेकिन अगर आपका कॉम्प्लेक्स एनायन हो तो आप मेटल के नाम के पीछे क्या लिखते हो, एट, सफिक्स एट काम में लेते हैं, ठीक है। ये चीज़ हमने देख ली थी, ठीक है। इसके बाद हमने मेनली जो पढ़ी आपकी कॉम्प्लेक्स कंपाउंड, ठीक है, जब आपके केटाइन और एनायन दोनों पार्ट आपके कॉम्प्लेक्स हो तब हम कैसे नेमिंग कर रहे हैं, तब आपको सिंपल ऑक्सीडेशन स्टेट निकालनी आनी चाहिए, ठीक है। अगर वो आपको निकालनी आती है तो आपका क्वेश्चन इजी सोल्व हो जाएगा। आपको फिर केटाइन की नेमिंग करनी है, फिर आपको एनायन की नेमिंग करनी है, ठीक है। इसके लिए मैंने आपको पहले स्टार्टिंग में रूल्स भी लिखवाए थे। रूल्स मतलब मैंने कुछ पॉइंट बताए थे आपको कि कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी होती है प्लेटिनम की, ठीक है, या फिर कोबाल्ट की प्लस थ्री डी सीरीज़ की या फोर डी सीरीज़ की क्या ऑक्सीडेशन स्टेट होती है, वो आपको ध्यान होनी चाहिए, ठीक है। सिंपल है, इजी है, ठीक है। नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे आपकी कॉम्प्लेक्स कंपाउंड की थ्योरीज के बारे में कि कैसे आपके कॉम्प्लेक्स कंपाउंड फॉर्म्स होते हैं, ठीक है। उससे रिलेटेड आपकी कौन-कौन सी थ्योरीज है, आपकी वार्नर्स थ्योरी है, एक आपकी वीबीटी है और एक आपकी क्रिस्टल फील्ड थ्योरी है, ठीक है। अलग-अलग थ्योरीज हैं, ठीक है। वो क्या-क्या थ्योरीज हैं उनके बारे में हम डिटेल में नेक्स्ट लेक्चर में स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर, तब तक आप अपना ध्यान रखिए, मैं अपना ध्यान रखता हूँ। Thank you very much.